तो आज की इस वीडियो में हम लोग Balance Score Card को समझेंगे कि Balance Score Card क्या होता है और इसके जो चार की एरियाज़ है वो क्या-क्या होते हैं, वो हमें एक्चुअली बताते क्या हैं। तो ये सब आप पूरा भूल जाइए एक मिनट के लिए सिर्फ, ओके, नहीं तीस सेकंड के लिए भूल जाइए। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि आप एक सेमेस्टर में भी पढ़ रहे हो और आपके चार सब्जेक्ट है, राइट, चार सब्जेक्ट है, ठीक। एक है अकाउंटेंसी है, एक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, एक है बिजनेस रिसर्च मेथोडोलॉजी और एक है Strategic Management, ठीक। तो आपके ये चार सब्जेक्ट हैं। अब आपने ये सेमेस्टर क्लियर कर लिया और आपने देखा कि अकाउंटेंसी में मेरा इतना मार्क्स आया था, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मेरा थोड़ा कम आया था अकाउंटेंसी से, Strategic Management में मैंने अच्छा किया था, बिजनेस रिसर्च मेथोडोलॉजी में मैंने अच्छा नहीं कर पाया, थोड़ा कम मार्क्स आया है। तो अब इससे आपको क्या पता चलता है? इससे आपको पता चलता है कि आप अकाउंट्स में कैसे थे, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आप कैसे थे, मतलब इसमें आपको इम्प्रूव करना है क्योंकि आप इसमें उतना अच्छा नहीं कर पाए। आप Strategic Management में अच्छा किया, बिल्कुल सही है, बिजनेस रिसर्च मेथोडोलॉजी में आप उतना अच्छा नहीं कर पाए, तो इसमें आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो वैसे ही कंपनी क्या करती है, वो पूरे ऑर्गेनाइजेशन को चार एरिया में, चार की एरिया में डिवाइड कर देती है और फिर एसेस करती है अपने परफॉर्मेंस को। तो बेसिकली Balance Score Card क्या बताता है, ये कंपनी के परफॉर्मेंस को मेज़र करती है और बताती है कि कंपनी जो है वो कितना अच्छा काम कर रही है या नहीं और कंपनी को कहाँ फोकस करना चाहिए। ओके, तो Balance Score Card क्या होता है, ये बताता है, ये स्कोर कार्ड है इन चार एरियाज़ का एक कंपनी के। ओके, जैसे हमारा स्कोर कार्ड आता है ना, हमारा जो रिजल्ट आता है हमारे सब्जेक्ट के बारे में, इतने इसमें इतने मार्क्स आए, इसमें इतने मार्क्स आए, तो हमें पता चलता है कि हमें इसमें ज़्यादा ध्यान देने, इसमें ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ये हमारा अच्छा है। तो वैसे ही कंपनी को भी ये फ्रेमवर्क, ये, अ, स्ट्रैटेजी, अ, मॉडल हेल्प करती है उनके परफॉर्मेंस को जज करने में। ओके, तो इसे, इसमें चार की एरियाज रहते हैं। फर्स्ट आता है Finance, फिर आता है Internal, फिर आता है Customer और फिर आता है Innovation। तो अब हम लोग सबसे पहले Finance को समझते हैं कि Finance हमें क्या बताता है। How do we appear to our stakeholders, मतलब हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो हमें कैसे देखते हैं, मतलब इसमें हम लोग किस, ए, किस, किस चीज़ को, किस चीज़ का परफॉर्मेंस, अ, मेज़र करते हैं। हम लोग मेज़र करते हैं कि हमारा rate of return, uh, on capital employed में कितना आया, रेट ऑफ रिटर्न जो भी इन्वेस्टमेंट किया था हम लोगों ने उसमें हम लोगों को कितना फ़ायदा आया। हम लोग इसमें बैलेंस शीट देखते हैं अपना कि हमारे एसेट्स, अ, और लाइबिलिटीज़, करंट एसेट्स हम लोग इसमें चेक करते हैं। तो हम लोग एक फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव से अपने कंपनी को देखते हैं कि हम लोग कैसा काम कर रहे हैं।
ओके, तो Finance, अ, के एरिया हमें क्या बताता है कि हम लोग कैसा दिख रहे हैं। हम, हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे देखते हैं, हम लोग, अ, रेशियो एनालिसिस के जो डिफरेंट डिफरेंट रेशियो होते हैं ना, उन रेशियो पे अपने परफॉर्मेंस को मेज़र करते हैं। तो हम लोग स्टेक होल्डर के नज़र में कैसे हैं, क्या हम लोग, अ, हम लोगों का Finance अच्छा से मेंटेन है जिससे हम लोग और, अ, फंड अट्रैक्ट कर पाएँ। तो Finance हमें ये चीज़ बताता है। ओके, तो एक की एरिया हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब सेकंड क्या आता है, Internal. Internal क्या बताता है, Internal क्या बताता है कि at what, uh, process should be excel. मतलब इसमें हमारा क्या आ जाता है, इसमें आ जाता है कि हमें, uh, हमारी कॉस्ट क्या लग रही है। हम जो, uh, जो ही प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बना रहे हैं या किसी भी, uh, मैन्युफैक्चरिंग, uh, हम लोगों का फैक्ट्री है, तो हमारा पर यूनिट कॉस्ट कितना लग जा रहा है, हम लोगों का, uh, एफिशिएंसी है कि नहीं हमारे काम में। तो Internal हमें बेसिकली बताता है कि हमें किन-किन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दे के उनमें आगे बढ़ना है, राइट। तो हाँ, ये बेसिकली हमारे ऑपरेशन से रिलेटेड होता है, Internal ऑपरेशन से रिलेटेड, Internal पार्ट। ओके, कि हमें किन-किन चीज़ों पर, किन-किन की, की एरिया पे हमें ज़्यादा ध्यान देना है और उनमें काम करना है। ओके, फिर आता है हमारा Customer. अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कि Finance, हम लोग, अ, स्टेक होल्डर के नज़र में, अपने स्टेक होल्डर्स जो हैं उनके नज़र में हम लोग, हम लोग कैसे दिख रहे हैं, हमारा कंपनी कैसा दिख रहा है, हम लोग अच्छा से काम कर पा रहे हैं कि नहीं, हमारा यूनिट कॉस्ट कितना पड़ रहा है, अ, जो भी काम कर रहे हैं वो इस, अ, सब मिलजुल के काम कर रहे हैं कि नहीं, सब ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव है उसी पे को ध्यान में रख के काम कर रहे हैं कि नहीं, हमें किन किन चीज़ों में, अ, आगे बढ़ना है, किन किन चीज़ों में हमें इफिशियंसी और लानी है, ये आता है Internal पार्ट में। ओके, फिर आता है Customer. Customer क्या बताता है, how our customer perceive us. इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि हम लोगों के जो Customer है वो हम लोगों को कैसे देख रहे हैं, मतलब जो जिस जो भी सामान हम लोगों ने अपने Customer को बेचा है, क्या हम लोगों ने उनको वो वैल्यू ऐड दिया जो वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, और क्या डिलीवरी जो टाइम था वो ऑन टाइम हम लोगों ने डिलीवरी दिया, क्या हम लोग, अ, जो प्राइस है, जिस जो प्राइस हम लोग अपने Customer से ले रहे हैं उसके हिसाब से उनको, अ, उनको, अ, परफॉर्मेंस दे पा रहे हैं अपने प्रोडक्ट के माध्यम से कि नहीं, हमारे Customer सेटिस्फाइड है कि नहीं हमारे प्रोडक्ट से। तो Customer में हम लोग किन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं कि हमारे Customer हमारे ऑर्गेनाइजेशन को किस तरीके से देखते हैं, क्या वो जो पैसे हमारे ऑर्गेनाइजेशन में खर्च कर रहे हैं वो वर्थ it है कि नहीं। अगर Customer फील करेंगे कि हम लोगों ने जो भी पैसे हम लोग एक प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए दे रहे हैं उसमें तो मैं इससे बढ़िया प्रोडक्ट खरीद लूँगा, तो हमारे Customer अनहैप्पी रह जाएंगे, राइट। तो Customer, अ, में हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग देखेंगे कि क्या हमारे जो Customer है वो लॉयल Customer है कि नहीं, एक Customer, हम लोग अपने Customer को रिटेन कर पा रहे हैं कि नहीं, हमारा डिलीवरी टाइम जो है वो सही है कि नहीं। इसमें हम लोग, अ, मार्केटिंग एक्टिविटीज़ को देखेंगे। ओके, तो ये होता है थर्ड की एरियाज़। और जो लास्ट की एरियाज़ है, की एरिया है वो क्या है, innovation. How should we learn to grow and prosper. तो हम लोगों का जो Internal ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो लोग वो कैसे और ग्रो कर सकते हैं, वो कैसे इन हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में Innovation का जो कल्चर है या नहीं, क्या ऐसा नहीं है ना कि लोग नए नए आइडियाज़ लाने से डर रहे हैं, कहीं वो रिजेक्ट ना हो जाए। तो इसमें हम लोग ध्यान देते हैं कि जो भी आइडियाज़ सबऑर्डिनेट्स के पास या लोअर लेवल मैनेजमेंट के पास किसी के भी ध्यान में आता है तो वो प्रॉपरली फंक्शन कर पाए ऑर्गेनाइजेशन में, जिससे ऑर्गेनाइजेशन क्या कर पाए, इनोवेट कर पाए। इनोवेट होगा तो क्या होगा, डिफ्रेंसिएशन क्रिएट होगा, और डिफ्रेंसिएशन क्रिएट होगा तो क्या होगा, एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलेगा, राइट। तो Balance Score Card हमें क्या बताता है कि हम अपने स्टेक होल्डर, हमारे स्टेक होल्डर हमें कैसे देखते हैं, मतलब हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसा दिख रहा है। और फिर क्या बताता है, Internal. Internal माने हमारा आ, कितना कॉस्ट लग जा रहा है एक प्रोडक्ट प्रोडक्ट को बनाने में, हमें किन किन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और उनमें एक्सेल करना चाहिए। फिर Customer, हमारे Customer हमें कैसे देख रहे हैं, मतलब जो भी हम अपने Customer को चार्ज कर रहे हैं, क्या हम उतना वैल्यू उन्हें दे पा रहे हैं कि नहीं, ये हम लोग चेक करते हैं। और फिर हम लोग देखते हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में Innovation का जो माहौल है, जो कल्चर है, वो सही है कि नहीं, है ना, ऐसा नहीं है ना कि ब्यूरोक्रेसी बहुत ज़्यादा फैल गई है। तो ये सब हम लोग इसमें चेक करते हैं Innovation में। ओके, तो इस प्रकार से हम लोग चारों की एरियाज़ का एक स्कोर कार्ड बनाते हैं, जिससे हमें अपने परफॉर्मेंस को मेज़र करने में हेल्प मिलती है और हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किन एरियाज़ में हमें ज़्यादा ध्यान देना है in order to grow and prosper. तो ये था वीडियो Balance Score Card का। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, नहीं लगा हो तो डिसलाइक कर दीजिए। Thank you.